नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। और आज हम MCQS CLASS आप लोगों के लिए लेकर आए हैं। बीएसएफ में जो सवाल पूछे गए थे, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ समझना, video पूरा देखना ताकि आपको समझ में आए। अब देखो, कंपटीशन बढ़ चुका है, साथ साथ कंपटीशन एग्जाम में सवाल पूछने का तरीका भी चेंज हो चुका है। ठीक है, तो हमारे लिए ज़रूरी क्या हो जाता है कि ये समझना कि सवाल अब किस तरीके से पूछे जा रहे हैं, है ना। सवाल किस तरीके से पूछे जा रहे हैं, यदि आपको वो समझ में आ गया तो आप आराम से कंपटीशन एग्जाम निकाल सकते हैं। उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है भाई, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो हम बार बार बोलते हैं, आपका सिलेबस। किसी भी एग्जाम को फाइट करने के लिए सिलेबस कंप्लीट करना ज़रूरी है। उसमें से जितने भी टॉपिक हैं सब्जेक्ट वाइज, सारे के सारे टॉपिक बेसिक लेवल से एडवांस लेवल तक, है ना, एडवांस लेवल तक आपको अब पढ़ने की ज़रूरत है, क्योंकि डीप सवाल अब बनने लगे हैं। पहले जैसा माहौल नहीं रहा कि सुपरफिशियल सवाल पूछ ले, अब ऐसा नहीं बनता। तो इस एमसीक्यूज़ में हम ये समझेंगे कि सवाल कहाँ से बन रहे हैं, कैसे बन रहे हैं, सॉल्व कैसे करना है, पूरा डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे आपको। ये पीडीएफ आपको हमारे Telegram Channel पर मिल जाएगा, Lab Technologist Dinesh पर, वहाँ से आप इसको एक्सेस कर सकते हैं। ठीक, आप कमेंट्स भी कर सकते हैं, लाइव क्लास अभी नहीं हो रहा है तो आप प्रीमियम है, आप कमेंट्स भी करके अपना आंसर बता सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। पहला सवाल क्या है, यहाँ पर देख लीजिए, हिंदी मीडियम वालों के लिए आ, एक खुशखबरी है कि ट्रांसलेशन भी आपको मिल रहा है। आप लोगों का कंप्लेन रहता था तो हिंदी में ट्रांसलेशन भी है समझने के लिए। The disorder in which person can only see near object and have difficulty in focusing distant object is known as. मतलब वह विकार जिसमें व्यक्ति केवल निकट की वस्तु को देख सकता है और दूर की वस्तु को ध्यान केंद्रित करने में कठिनाई होती है। देखो, अब ये सवाल पहले समझेंगे, इससे पहले यह सवाल पूछा कहाँ है, कहाँ से है, ये समझ लेते हैं। ये सवाल आपके आई से रिलेटेड है, है ना। तो अब जब सेंस ऑर्गन आप पढ़ते हैं, दसवीं में, ग्यारहवीं, बारहवीं में आपने पढ़ा होगा सेंस ऑर्गन आई, तो आई का एनाटॉमी, फिजियोलॉजी, इसका स्ट्रक्चर, फंक्शन, साथ में इसका डिसऑर्डर। और डिसऑर्डर अगर कुछ हुआ है, ये डिसऑर्डर से पूछा है ना, अगर डिसऑर्डर कुछ हुआ है तो उसका समाधान क्या है, सॉल्यूशन क्या है, वो भी आपको पता होना चाहिए। क्योंकि सवाल देखो कहीं से कुछ भी पूछ सकता है। अभी तो डिसऑर्डर का नाम पूछा है, उसका डेफिनेशन देकर, है ना, तो सवाल कहीं से भी कुछ भी बन सकता है। एन आई की एनाटॉमी मैंने लेक्चर डाल दिया है, अगर आप चाहें तो देख सकते हैं, यूट्यूब में अपलोडेड है, आप देखिए उसको, समझ में आएगा आपको। अब हम समझ लेते हैं ये आई से सवाल पूछा है तो आई से पूछा कहाँ से है। ये पूछा है रिफ्रैक्टरी एरर, आप लोगों ने पढ़ा होगा ना, प्रतिबिंब बनाना सीखा होगा, है ना, लेंस सीखा होगा, उत्तल अवतल लेंस क्या होता है, दूर दृष्टि दोष, निकट दृष्टि दोष, ये सब पढ़ा है हिंदी में। हाँ, तो उसी को इंग्लिश में दिया है, इसलिए हम बोलते हैं कि हिंदी के पीछे मत भागो, इंग्लिश और हिंदी दोनों समानांतर पढ़ाई करो। समझ आ रहा है? हाँ, केवल इंग्लिश और केवल हिंदी से काम नहीं चलेगा, दोनों को आप समानांतर पढ़ते हुए चलना है। अब आई से मैंने बोला कि ये आपसे पूछा है कहाँ से, रिफ्रैक्टरी एरर, है ना।
थोड़ा सा स्पेलिंग और क्या बोलते हैं आपके राइटिंग को कंप्रोमाइज़ कीजिएगा, जल्दबाजी में हम जल्दी जल्दी लिखेंगे, ठीक। तो रेफ्रैक्टिव एरर जो होते हैं ये होते हैं हमारे कितने, चार टाइप के, ये वन टू थ्री फोर, हम चारों टाइप आपको समझाएंगे यहाँ पर। पहला है आपका मायोपिया, कौन सा है, मायोपिया। दूसरा है आपका कौन सा, एक एक करके समझाएंगे, हाइपर मेट्रोपिया, ठीक है। तीसरा है आपका कौन सा, एस्टिग्मेटिज्म। अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे आपको समझ में आएगा, प्रेस बायोपिया। तो ये चार नाम आप लोगों को याद करने की ज़रूरत होगा इसमें। अब हम सबसे पहले बात कर लेते हैं मायोपिया। इसमें हम पूरे एक्सप्लेन करेंगे अभी पूरे के पूरे। अब आपको जब एक्सप्लेन कर रहे हैं तो समझ में आ जाएगा इसका आंसर क्या है ना। मायोपिया नियर साइटनेस, इसको क्या बोलते हैं इंग्लिश में, नियर साइटनेस। नियर साइटनेस का मतलब होता है निकट दृष्टि दोष। हिंदी में क्या बोलेंगे, नाम से ही स्पष्ट है, नियर साइटनेस निकट दृष्टि दोष, ठीक। पहले मैं समझा देता हूं कि ये होता क्यों है नियर साइटनेस। नियर साइटनेस तब होता है जब आई बॉल का कॉर्निया का पार्ट जो होता है उसका कर्वेचर क्या हो जाता है, ज़्यादा हो जाता है, तो मायोपिया होता है। हाइपर मेट्रोपिया जब कर्वेचर कम होगा तब देखने को मिलता है। तब हम इस कंडीशन में डायग्राम से एक समझा देता हूं मैं, उसके बाद आपको उसको एक्सप्लेन करूंगा। ये देखो मायोपिया के केस में ये आपका पूरा आई है, इसका एनाटॉमी में लेक्चर बता दिया हूँ, तो इसमें आई पूरा मैं पढ़ा नहीं रहा हूँ, केवल आपको ये समझाने के लिए। ये आपका कोई वस्तु रखा हुआ है, इसको जब आप देख रहे हो तो प्रतिबिंब बनने का जगह यहाँ पर होता है जिसको बोलते हैं येलो स्पॉट, ठीक है। तो यहाँ पर प्रतिबिंब बनना चाहिए प्रॉपर तरीके से, तब आपका आई में कोई डिसऑर्डर नहीं है। अब देखो यहाँ पर प्रतिबिंब पहले बन जा रहा है, है ना, पहले बन रहा है, यहाँ पर देखो पहले ही बन रहा है। तो इसमें होता क्या है, लाइट जो है रेटिना से पहले फोकस हो जाता है, है ना। ये लाइट को रेटिना, रेटिना से पहले फोकस हो गया, जबकि यहाँ पर होना चाहिए तो यहाँ पर हो गया। तो इस कंडीशन को हम बोलते हैं क्या, मायोपिया। दूसरे कंडीशन में देखो क्या हुआ है, यहाँ पर वस्तु है, इसका प्रतिबिंब कहाँ बन रहा है, दूर बन रहा है। देखो यहाँ पर प्रतिबिंब बन, यहाँ पहले बन रहा था, यहाँ बाद में बन रहा है, है ना, दोनों एक दूसरे के अपोजिट हैं। तो यहाँ पर लाइट जो है रेटिना के पीछे फोकस हो जाता है, तो यहाँ पर पीछे फोकस हो रहा है। तो इस तरीके से ये दोनों में अंतर आपको समझ में मेरे ख्याल से आ गया होगा। अब देखो, अब वही चीज़ है यहाँ पर जो मैं बोल रहा हूँ, मायोपिया मैंने आपको समझा दिया है कि ये निकट दृष्टि दोष, निकट दृष्टि दोष में हो क्या रहा है कि आपको निकट की वस्तु दिखाई दे रहा है और दूर की वस्तु पर ध्यान केंद्रित करने में क्या हो रहा है, कठिनाई हो रहा है, दूर की वस्तु नहीं दिख रहा है निकट दृष्टि दोष में, ठीक है। तो इस कंडीशन में हम क्या करते हैं, इस कंडीशन में हम कॉनकेव लेंस का इस्तेमाल करते हैं। कौन सा? कॉनकेव लेंस, है ना। कॉनकेव लेंस कैसे होता है भाई? इस तरीके से होता है, है ना। कॉनकेव लेंस ऐसे होता है। इस लेंस का इस्तेमाल करके उस दोष को आप क्या कर सकते हो, दूर कर सकते हो। तो देखो सवाल कहीं से भी कुछ भी पूछ सकता है। मायोपिया मैंने बता दिया, कर्वेचर ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है, लाइट रेटिना से पहले फोकस हो जाएगा, कॉनकेव लेंस का इस्तेमाल करेंगे। तो इतना ये जो माइनस वाला चश्मा होता है, है ना, तो इस तरीके से मैं इतनी सारी चीज़ें आप लोगों को बता दिया। दूसरे कंडीशन पे आ जाते हैं, जस्ट अपोजिट है नियर साइटनेस, तो इसको हो जाएगा फार साइटनेस, है ना, फार साइटनेस, सिंपल। दूरदृष्टि दोष, हिंदी में क्या बोलेंगे इसको? दूरदृष्टि दोष। अब कर्वेचर कम बोल दिया इसमें, लाइट रेटिना के पीछे फोकस होता है, है ना, डायग्राम से हमने समझ लिया। इसके लिए लेंस इस्तेमाल करोगे आप कौन सा? ये वाला, इसको क्या बोलते हैं भाई? कॉन्वेक्स लेंस, है ना। तो इस तरीके से आपको ये दोनों चीज़ें मेरे ख्याल से अब आपको समझ में आ गया होगा। ये दूरदृष्टि दोष, दूरदृष्टि दोष में क्या होगा, आपको दूर की वस्तु दिखाई देगा स्पष्ट, लेकिन पास की वस्तु इसमें दिखाई नहीं देगा, जस्ट इसका अपोजिट। तो डेफिनेशन से आपको ये सवाल पूछा है तो करेक्ट आंसर आपको मिल गया होगा कि ये मायोपिया इसका करेक्ट आंसर है। हाइपरमेट्रोपिया समझा दिया है। अब यहाँ पर जो ऑप्शन दिए हैं इनको पहले समझ लेते हैं, फिर ये दो ऑप्शन हम क्लियर कर देंगे। एस्टिग्मेटिज्म ये क्या होता है, इसमें कर्वेचर जो होता है ना कॉर्निया का, वो एबनॉर्मल हो जाता है, ठीक है, ड्राई आई में देखने को मिलता है। किसमें? ड्राई आई ना, कर्वेचर क्या हो जाएगा, एबनॉर्मल हो जाएगा। इसके लिए हम सिलेंड्रिकल लेंस का इस्तेमाल करते हैं। कौन सा? सिलेंड्रिकल लेंस, ठीक है। जल्दी जल्दी देख लेते हैं। ये जो है प्रेस बायोप्सिया, ये जो बायोपिया है ये बुढ़ापे में देखने को मिलता है, क्योंकि बुढ़ापे में ओल्ड एज में क्या है, फोकस जो है लॉस हो जाता है, तो दूर और पास दोनों की वस्तु स्पष्ट दिखाई नहीं देता है ना। कभी आपको रेटिना के पहले फोकस हो जाएगा, कभी बाद में फोकस हो जाएगा। तो दोनों तरीके का जो हमने यहाँ पर मायोपिया और हाइपरमेट्रोपिया देखा, दोनों तरीके का इसमें डिसऑर्डर देखने को मिलता है, पास की और दूर की दोनों की वस्तु दिखाई नहीं देगा, तो बाइकॉनकेव लेंस का इस्तेमाल इसमें करते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से ये चार हो गए। अब ब्लाइंडनेस दिया है तीसरा ऑप्शन, सिंपल है, लैक ऑफ विजन, मतलब आपका दिखाई ही नहीं देगा, जिसको ब्लाइंडनेस अंधापन बोलेंगे, है ना। अगला है आपका चौथा कंजक्टिवाइटिस। देखो यार कंजक्टिवाइटिस आप लोगों ने पढ़ा होगा। कंजक्टिवाइटिस क्या है, एक ट्रांसपेरेंट म्यूकस मेम्ब्रेन है, है ना। जो आपका ये आई है, देखो यहाँ पर डायग्राम समझो, ये जो आई है आपका, तो ये वाइट कलर की आपको दिख रहा है फर्स्ट वाली ना, तो ये लेयर आपकी कंजक्टिवाइटिस होता है। तो इसमें अगर कोई इन्फेक्शन हो गया तो इन्फेक्शन इसमें क्या क्या होता है, एक तो होता है आपका बैक्टीरिया वायरल इन्फेक्शन हो सकता है, है ना, वायरल इन्फेक्शन। उसके बाद आपका कौन सा हो सकता है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो सकता है।
उसके बाद हो सकता है आपका एलर्जिक, है ना, एलर्जिक। तो इतने तरीके के इन्फेक्शन इसमें आपको देखने को मिल सकता है। वायरल इन्फेक्शन में क्या होगा, वायरल इन्फेक्शन में आपको सर्दी, बुखार इस तरीके सिम्टम्स रहेगा और थोड़ा सा डिस्चार्ज होगा लिक्विड जो कि थोड़ा पतला होगा, है ना। लेकिन बैक्टीरियल में क्या होगा, बैक्टीरियल में जो डिस्चार्ज होता है वो बहुत गाढ़ा होता है, है ना, और चिपचिपा होता है, जिसके कारण आँख क्या होगा आपका चिपक जाएगा, बहुत दिक्कत होता है इसमें बैक्टीरियल बारे में। बाकी एलर्जिक और वायरल दोनों सेम, थोड़ा सा देखने इसमें डिस्चार्ज पतला ही होता है, है ना। और आपको इसको किस किस नाम से जानते हैं, एपिडेमिक डिसीज अभी फैला था ना भारत देश के अंदर, है ना, आई फ्लू के नाम से जानते हैं, रेड कलर का हो जाता है आपका पूरा वाइट वाला पोर्शन, है ना, पिंक आई के नाम से भी जानते हैं, तो अलग अलग नाम से इसको जानते हैं। तो इस कंडी इस कारण से ये होता है ना। इसमें आपको विजन को कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है, मतलब देखने की क्षमता बराबर रहता है, केवल ये इन्फेक्शन के कारण कंजक्टिवाइटिस की जो है सिचुएशन बनता है, ठीक है। तो इस तरीके से है हमारा ये पहला सवाल। पहला सवाल सबको समझ में आ गया, क्लियर है। तो इसका आंसर तो कहाँ से पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, ये भी समझते हुए चलो, ताकि आपको दिक्कत ना हो इन चीज़ों में, है ना। तो बहुत सिंपल है, आपको समझ में आ गया होगा I hope. अब आगे चलते हैं, अगला सवाल आपसे क्या पूछ रहा है। देखो अगला सवाल आपसे पूछा है, सवाल समझ लो क्या है यहाँ पर। दूसरा नंबर का सवाल देखो, which of the following is not. Not वाले क्वेश्चन बहुत ध्यान से करने पड़ते हैं, है ना। A part of male reproductive system, मतलब निम्नलिखित में से कौन सा पुरुष प्रजनन प्रणाली का हिस्सा नहीं है। तो नहीं है को छांटना है जो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का पार्ट नहीं है। बहुत सिंपल है भाई, जेनिटल ऑर्गन आप लोगों ने पढ़ा होगा, जो बाहर से देखने को मिलता है प्राइमरी है, है ना, जो देखने को मिलता है एक्सटर्नल है, प्राइमरी बोल सकते हैं। जो अंदर होते हैं वो आपका सेकेंडरी होते हैं, मतलब इंटरनल ऑर्गन रहते हैं। तो जेनिटल ऑर्गन में जो बाहर से देख सकते हो आप वो एक्सटर्नल है, प्राइमरी है, है ना। जो अंदर होते हैं वो इंटरनल है। इस तरीके से आप पढ़े होंगे, सिंपल है। तो यहाँ पर अब देख लो ऑप्शन क्या क्या है। पहला तो है आपका पेनिस है, दूसरा है टेस्टिस, तीसरा है हाइमन, चौथा है आपका स्क्रोटम। अब देखो यहाँ पर आप डायग्राम से समझो, डायग्राम में देखोगे ये है आपका मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, है ना, और ये है आपका फीमेल, ठीक, सिंपल। अब यहाँ पर जो भी ऑर्गन आप लोगों ने पढ़ा होगा, अभी मैं सिस्टम पढ़ाने नहीं जा रहा हूँ, ठीक है। अब जब यहाँ पर देखोगे पेनिस, तो आपको किस में देखने को मिलता है, ये मेल जेनिटल ऑर्गन है। टेस्टिज, ये भी आपका मेल जेनिटल ऑर्गन में देखने को मिलता है। हाइमन जो है ये आपको मेल जेनिटल में देखने को नहीं मिलता, ये फीमेल जेनिटल सिस्टम का पार्ट है। स्क्रोटम, ये भी आपका किसका हिस्सा है, मेल जेनिटल ऑर्गन का है। थोड़ा थोड़ा पढ़ लेते हैं। ये जो पेनिस है, पेनिस का मेन सेक्सुअल इंटरकोर्स के दौरान जो स्पर्म टेस्टिज में बनता है, स्पर्म और सीमन यहाँ से आता है, तो दोनों मिला करके एजेकुलेशन पेनिस के द्वारा होता है, है ना। तो ये सिंपल आपका पेनिस हो गया। उसके बाद टेस्टिज का मैंने फंक्शन बता दिया। टेस्टिज दो होते हैं नंबर में, जहाँ पर स्पर्म क्या होता है, बनता है ना, और एपिडिडाइमस यहाँ पर स्पर्म आपका स्टोर होता है।
समझ में आ रहा है। तो इस तरीके, और ये पूरा वासा डिफरेंस है जिसके द्वारा यहाँ से स्पर्म आपका जाता है इस तरीके से, और यहाँ से आपका स्पर्म और सीमेन दोनों मिलकर के फिर यहाँ से इजेकुलेशन होता है। ये पूरा इसका रूट है या रास्ता आप बोल सकते हो इसमें। सिंपल है, सबको समझ में आ गया। हाँ, तो यहाँ पर जो टेस्टीज होते हैं, ये टेस्टीज आपको शरीर से बाहर देखने को मिलते हैं, जिसको स्क्रोटम क्या है कवर करके रखता है, बाहर का लेयर ये स्क्रोटम है ना। तो स्क्रोटम इसको प्रोटेक्शन देता है, जैसे ठंड होता है तो स्क्रोटम में क्या है सिकुड़न आ जाता है ना, तो ये टेम्परेचर को मेंटेन करके रखता है बाहर, है ना, क्योंकि बॉडी टेम्परेचर से स्पर्म को दो डिग्री कम टेम्परेचर की रिक्वायरमेंट होती है, तब स्पर्म बनेगा, नहीं तो नहीं बनेगा। इसलिए ये बॉडी के बाहर आपको देखने को मिलता है। कौन? ये स्क्रोटम और टेस्टीज। सिंपल है, ये रीजन कई बार पूछा भी जा सकता है, इसलिए आप मैंने बता दिया, तो इसको आप याद रखेंगे। तो ये आपको देखने को मिलता है क्या, स्क्रोटम है ना, ये बाहर का कवरिंग ये देखने को मिल गया, टेस्टीज समझ गए। अब यहाँ पर अगला है क्या, आ, तीनों हो गए। अब ये है आपका क्या, हाइमन है ना। तो ये हाइमन जो है आपका फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का पार्ट है। अब जब फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम आप देखते हो तो ये टेस्टीज भी दो तरीके से, वो डिटेल में नहीं जा रहा हूँ, टेस्टीज दो तरीके से फंक्शन आप देखते हो, स्पर्म फॉर्मेशन में भी और हार्मोन है ना, टेस्टिरॉयड और स्टेरॉयड, दो तरीके के हार्मोन इसमें देखने को मिलता है, उस पर हम बात नहीं करते हैं। बाकी स्पर्म को जो है बॉडी टेम्परेचर ये मैंने सब बता दिया। अब फीमेल में बात कर लेते हैं मैं, तो फीमेल जब आप पढ़ते हो देखो यहाँ पर जेनाइटल ऑर्गन, जो एक्सटर्नल जेनाइटल ऑर्गन होता है जिसको वल्वा बोलते हैं, क्या बोलते हैं, वल्वा। कभी पूछे आपसे तो डिटेल में तो हम नहीं जाएंगे, जल्दी जल्दी ख़त्म करेंगे। वल्वा बोलते हैं इसको, ठीक है। तो वल्वा जब बोलते हैं तो इसमें आपको देखने को मिलता है क्या क्या, पहला जो है यहाँ पर मॉन्स प्यूबिस है ना, जो फैटी टिश्यू से बना रहता है, मॉन्स प्यूबिस आपको ये दिखाई दे रहा है जिसमें हेयर प्रेजेंट होता है, ये मॉन्स प्यूबिस। जल्दी जल्दी हम पार्ट कंप्लीट करेंगे। उसके बाद लीबिया मेजोरा, उसकी अंदर की लेयर जो है आपका क्या है ये देखने को मिल रहा है। इसके ऊपर बाहर से आप अंदर जाते जाओगे, उसके बाद लीबिया मेजोरा होता है, फिर लीबिया माइनोरा किधर पर है ये देखो, अंदर चलते जाओगे लीबिया माइनोरा देखने को मिल रहा है। फिर क्लाइटोरिस देखने को मिलता है जो कि सबसे ज़्यादा नर्व एंडिंग सेंसिटिव होता है, बहुत ज़्यादा नर्व की सप्लाई रहता है, सेंसिटिव ऑर्गन क्लाइटोरिस जिसको हम बोलते हैं ना। तो उसके बाद जैसे और अंदर चलते जाओगे क्लाइटोरिस देखने को मिल रहा है है ना। फिर और अंदर आप जाओगे आपको हाइमन देखने को मिलता है, हाइमन जो कि झिल्ली होता है ना, वेजाइनल ऑरिफिस में ये खुलता है, जहाँ से वेजाइना खुलता है, ये हाइमन देखने को मिलता है जो कि म्यूकस मेम्ब्रेन की झिल्ली होती है। सिंपल। तो इस तरीके से ये मुख्य मुख्य जो आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पर, और बर्थोलिन ग्लैंड्स होते हैं, तो ये सारे के सारे आपको देखने को मिलते हैं कहाँ से, जो एक्सटर्नल जेनाइटल एरिया है जिसको वल्वा आप बोलते हो, तो यहाँ पर आपको फीमेल जेनाइटल ऑर्गन में देखने को मिलता है। तो ये कभी अगर पूछेगा तो फीमेल जेनाइटल ऑर्गन अच्छे से ये सारे के सारे नाम आपको पता होना बहुत ज़रूरी है, है ना। हाँ, ये देखो यूरेथ्रल ऑरिफिस आपको देखने को मिल रहा है, सारे के सारे पार्ट्स आपको यहाँ पर डायग्राम में अच्छे से देखने को मिल जाएंगे। तो ये सारे आपको पता होना चाहिए कि मेल का और फीमेल का, तो बहुत साधारण सवाल पूछ लिया कि मेल का और फीमेल का जेनिटल ऑर्गन से ही पूछा है कि कौन सा नहीं है, समझ आ रहा है। तो पता अगर होगा तभी आप इसका आंसर कर सकते हो। तो ये सिंपल था, ठीक है। देखिए अब जो है तीसरा सवाल, तीसरा सवाल आपसे क्या पूछ रहा है, बहुत सिंपल है। In the filtration process, filtration process में।
ह्यूमन का जो यूरिन है, what is the full form of GFR, मतलब किडनी के अंदर जो यूरिन आपका फॉर्मेशन होता है, है ना, फिल्ट्रेशन की जो प्रोसेस होती है जिसमें जीएफआर जिसको बोला जाता है, इसका फुल फॉर्म आपसे पूछा है। मनुष्य के मूत्र की निस्पंदन प्रक्रिया में जीएफआर का पूर्ण रूप क्या है? सब लोगों को पता है, बहुत आसान सवाल पूछा था। ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट, है ना, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट आप लोगों ने अच्छे से पढ़ा होगा, इसकी नॉर्मल वैल्यू भी पता होगा 125 ml पर मिनट में और 180 लीटर पर डे, इस तरीके से अलग अलग पूछा जाता है आपको, तो नॉर्मल रेंज आपको पता होना चाहिए, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे। तो फिल्ट्रेशन, फिल्ट्रेशन की प्रोसेस आप लोगों ने पढ़ा होगा। इसमें डायग्राम अगर होगा तो मैं आपको बता देता हूँ। हाँ, डायग्राम यहाँ पर दिया गया है, बहुत बढ़िया। देखो डायग्राम से आप समझो, ये आपका बोमन कैप्सूल है पूरा, है ना। नेफ्रॉन आप पढ़ते हो, नेफ्रॉन में ये देखने को मिलता है बोमन कैप्सूल। यहाँ से एक ब्लड वेसल्स आता है जिसको हम एफरेंट आर्ट्रियोल बोलते हैं, और यहाँ से ईफरेंट आर्ट्रियोल। यहाँ पर सारा फिल्ट्रेशन का प्रोसेस होता है, मतलब ब्लड यहाँ पर क्या होता है, फिल्टर होता है। तो ज़्यादातर पानी ही फिल्टर होता है, ब्लड तो यूरिन में आता नहीं है, ब्लड अगर आ रहा है तो कोई ना कोई एबनॉर्मलिटीज है। अब देखो भारी पार्ट्स जो हैं वो फिल्टर तो होंगे नहीं, केवल हल्के हल्के जो छोटे पार्ट्स होंगे पार्टिकल्स वही यहाँ से फिल्टर होंगे। इसका मतलब फिल्टर की प्रोसेस हो रही है, जैसे आप चाय छानते हो तो छन्नी होती है, उसमें क्या होते हैं, होल होते हैं या छेद होते हैं, है ना। तो स्वाभाविक बात है इसमें भी छिद्र होंगे, लेकिन ये बहुत ही माइनर 0.1 माइक्रो माइक्रोन है ना देखने को मिलता है। तो यहाँ पर जो लेयर्स हैं अलग अलग जिसके द्वारा फिल्टर होता है, जैसे कि ब्लड वेसल्स हैं तो इसमें भी आपको होल देखने को मिलेंगे, या पोर, पोर बोल देते हैं ना, पोर देखने को आपको मिलेंगे। तो इसके द्वारा आपका क्या है, फिल्ट्रेशन होता है। तो हैवी पार्टिकल्स जिसका इस्तेमाल बॉडी को करना है तो वो तो फिल्टर होंगे नहीं, समझ में आ रहा है बिल्कुल। जिनका इस्तेमाल नहीं किया जाना, जिनको शरीर से बाहर करना है, वही पार्टिकल यहाँ से फिल्टर होकर के बाहर जाएंगे। तो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट बहुत इंपॉर्टेंट है। तो फिल्ट्रेशन पे ही सारा पंगा है यहाँ पर, क्योंकि प्रोसेस आप समझोगे तो एक्सक्रीशन का क्या है, एक्सक्रीशन बराबर क्या होता है, फिल्ट्रेशन, रीएब्जॉर्प्शन और सीक्रेशन, है ना। सबसे पहले यहाँ पर फिल्ट्रेशन होगा, फिर डक्ट्स बाकी हैं उसमें क्या है, रीएब्जॉर्प्शन होगा, मतलब जो काम की चीज़ है उनको रीएब्जॉर्ब कर लिया जाएगा, और then last में आपका क्या है, सीक्रेशन है, मतलब शरीर से बाहर सीक्रेट कर दिया जाता है। इतनी प्रोसेस हमारे बॉडी के अंदर जो किडनी है उसमें नेफ्रॉन के अंदर ये सारी प्रोसेस होती है, ठीक है। तो मैंने आपको बताया छिद्र होते हैं, इसके साथ साथ तीन लेयर जो मैं आपको बता रहा हूँ, है ना, थ्री लेयर समझ लो, कभी अगर पूछ ले तो जनरल नॉलेज के लिए थ्री लेयर जो होते हैं फिल्ट्रेशन में जो भागीदारी होते हैं उनमें होता है आपका कैपिलरी एंडोथीलियम, है ना। पहला क्या है, कैपिलरी एंडोथीलियम, ठीक है। उसके बाद जो है आपका जो बेसमेंट मेम्ब्रेन होता है यहाँ से, है ना, बेसमेंट मेम्ब्रेन ये, और उसके बाद दूसरा आपका आएगा बेसमेंट मेम्ब्रेन अगर आप याद कर सकते हो तो याद कर लेना इनको। बेसमेंट मेम्ब्रेन है, बोमेन कैप्सूल में आपको देखने को मिलता है, और उसके बाद पोडोसाइट जिसको बोलते हैं ना, पोडोसाइट। तो ये तीन लेयर आप याद कर लेना, फिल्ट्रेशन की तीन लेयर होती है जो कि यहाँ पर पूरा संपन्न होता है। देन आपको जा करके यहाँ पर पीसीटी में आपको देखने को मिलता है, प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल में, आ, बाकी फिल्ट्रेशन होने के बाद फिर बाहर जाता है। तो ये तीन लेयर में फिल्ट्रेशन की प्रोसेस आपकी होती है। समझ में आ गया? तो इतना आप समझ लो। बाकी ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट तो आपको पूछा जाता है, नॉर्मल वैल्यू उससे सवाल बनता है, इसमें फुल फॉर्म से सवाल बना है, तो बहुत आसान सवाल आपको यहाँ पर पूछ लिया। समझ में आ रहा है? तो किडनी को अच्छे से पढ़ना, बाकी लेक्चर मैंने डाल दिया है तो वो किडनी का भी आप देख लेना, आ, तो डिटेल में आपको समझ में आ जाएगा थोड़ा बहुत और जानकारी। तो इस तरीके से भाई आपका ये किडनी में तीसरा सवाल पूछा है ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट कहाँ से बना है ये सवाल? आपके किडनी से या एक्सक्रीटरी सिस्टम से, है ना, किडनी से एक्सक्रीटरी सिस्टम से ये सवाल पूछ लिया है। बेसिक सवाल पूछा है, डीप में जा करके नहीं पूछा है। अब अगला सवाल, चौथा सवाल आपसे क्या पूछ रहा है, बहुत इंटरेस्टिंग सवाल, डीप सवाल है, इसको मैं डीप बोलूँगा। Extra receptors are part of receptors, receptors के पार्ट्स है extra receptor which give response to stimuli arising from outside the human body, which of the following is not. फिर आ गया नॉट, ये डिवीजन ऑफ एक्स्ट्रा रिसेप्टर्स, मतलब एक्स्ट्रा रिसेप्टर वो है जो मानव शरीर के बाहर से उत्पन्न होने वाली उत्तेजनाओं पर प्रतिक्रिया देता है, लेकिन निम्नलिखित में से कौन सा है जो एक्स्ट्रा रिसेप्टर का विभाजन नहीं है। इसके लिए आपको रिसेप्टर है ना, रिसेप्टर्स का क्लासिफिकेशन आपको पता होना चाहिए। क्या पता होना चाहिए? क्लासिफिकेशन। तो क्लासिफिकेशन अगर आपको पता नहीं होगा तो इसका आंसर आप नहीं कर सकते। तो सेंस ऑर्गन आप लोगों को पढ़ते होगे आप, उसके बाद सबसे इम्पोर्टेंट जो पार्ट होता है वो हमारा नर्वस सिस्टम का होता है। नर्वस सिस्टम जब आप पढ़ते हो तो नर्वस सिस्टम से ये सवाल पूछा है। तो जो भी हमारे नर्वस सिस्टम में नर्व सप्लाई पूरी बॉडी के अंदर होता है, तो मैसेंजर या जो भी चीज़ों का आदान प्रदान करने का सिग्नल को वो किसके द्वारा होता है? नर्वस सिस्टम के द्वारा होता है। अब ये रिसेप्टर्स जो होते हैं जो सिग्नल को रिसीव करते हैं वो दो तरीके से यहाँ पर फंक्शन होते हैं। क्लासिफिकेशन हम ऑब्जेक्ट्स पे आएंगे, लेकिन समझें बात को ये क्या बोल रहा है, ठीक है। जब क्लासिफिकेशन मैं समझा दूंगा फिर आपको समझ में आ जाएगा। देखो अब ये क्लासिफिकेशन समझो, रिसेप्टर को दो तरीके से आप यहाँ डिवाइड कर सकते हैं। एक होता है एक्स्ट्रा रिसेप्टर्स, दूसरा होता है कौन सा, इंट्रा रिसेप्टर, ठीक है। तो एक्स्ट्रा नाम से ही स्पष्ट समझ में आ रहा है बाहर का, इंटर शब्द दिया है मतलब अंदर, ठीक।
एक्स्ट्रा रिसेप्टर में आपको क्या देखने को मिलता है, क्यूटेनियस रिसेप्टर्स, है ना, कीमो रिसेप्टर, उसके बाद टेलो रिसेप्टर। ये तीन तरीके से क्लासीफाई किया गया है एक्स्ट्रा रिसेप्टर को, और सवाल यहीं से पूछा है कि एक्स्ट्रा रिसेप्टर के ऑप्शन में भी आपको देखने को मिलेगा, ये तीनों ऑप्शन दिख रहा है, है ना, तीनों ऑप्शन दिख रहे हैं। देखो क्यूटेनियस रिसेप्टर, कीमो रिसेप्टर, है ना, और ये वाला जो है ये केवल नहीं है, बाकी टीलो रिसेप्टर, ये तीनों के तीनों वन टू और फोर, है ना, ये तीनों के तीनों रिसेप्टर आपको किस में देखने को मिल रहे हैं, एक्स्ट्रा रिसेप्टर। आपको सवाल पूछा था नॉट, नहीं है, है ना, तो नहीं है मैं कौन सा, प्रो प्रायो रिसेप्टर, थर्ड वाला, तो करेक्ट ऑप्शन आपका यही हो जाएगा, थर्ड वाला, है ना, सिंपल है। तो इस तरीके से सवाल आपसे पूछा है, लेकिन हम क्लासिफिकेशन को थोड़ा समझ लेते हैं कि क्लासिफिकेशन में क्या दिया है। देखो क्यूटेनियस रिसेप्टर में आपके देखो टच आ गया, प्रेशर आ गया, कोल्ड आ गया, वार्मथ आ गया, है ना, पेन आ गया, तो ये सारे के सारे आपके किस में आ जाएंगे, क्यूटेनियस में, ठीक। अब देखो कीमो रिसेप्टर में क्या आ जाएगा, टेस्ट, स्मेल, है ना, टेस्ट मतलब जो जीभ आपका आता है, टेस्ट बड्स, तो ये आपको रिसेप्टर होगा। और उसके बाद स्मेल जो कि ऑल्फैक्टरी रिसेप्टर्स होते हैं, ये स्मेल नाक जिसको बोलेंगे। उसके बाद टीलो रिसेप्टर है, उसमें आपका विजन आई आ जाएगा, हियरिंग कान आ जाएगा, ठीक है, रॉड एंड कॉन ये मैंने आपको आई में पढ़ा दिया है। उसके बाद हियरिंग जो कि हेयर सेल्स एंड ऑर्गन, ठीक, ये सारे के सारे आपको इसमें आ जाएंगे। उसके बाद एंट्रो रिसेप्टर्स में आप देखेंगे विसरो रिसेप्टर आपको देखने को मिल रहा है और प्रोप्रायो रिसेप्टर, तो ये आपको देखने को मिलते हैं जो कि इंटरनल हैं या एंट्रोसेप्टर जिसको आप नाम दे देते हो, एंट्रोसेप्टर आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं। दो तरीके से इसको डिवाइड किया है। एक्स्ट्रोसेप्टर को आपको तीन तरीके से हैं, ठीक है, और ये आपको दो तरीके से देखने को मिलता है। तो ये दोनों के दोनों क्लासिफिकेशन आप याद रख लेंगे सिंपल तरीके से। हो सकता है डीप में जाकर के आपको पूछे, है ना, रिसेप्टर्स इसकी सिचुएशन क्या है, है ना, स्ट्रेच रिसेप्टर्स जो कि हार्ट के लिए, blood vessels, GI tract, GI tract बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें पूछा जा सकता है, यूरिनरी ट्रैक, ब्रेन का, समझ में आ रहा है, तो इस तरीके से पूछा जा सकता है। और रिसेप्टर इसमें प्रोप्रायोसेप्टर्स में आपको देखने को मिलेगा, रिसेप्टर्स में क्या सिचुएशन पूछ सकता है, मसल्स का, टेंडन का, लिगामेंट का, है ना, जॉइंट्स का, ये सब इंट्रोसेप्टर में आ जाते हैं, इंट्रोसेप्टर पार्ट, है ना। तो इस तरीके से आपको सवाल कहीं से भी कुछ भी पूछा जा सकता है, तो ये आप इसको कवर करते हुए चलना भाई। तो थोड़ा सा इंटरनल, खैर ज़्यादा डीप जाके नहीं पूछा है, इसके क्लासिफिकेशन अगर किसी को पता होता तो आराम से आप वो आंसर कर सकते थे, ठीक है, आंसर पता चल गया। अगला हमारा आता है पांचवा नंबर का सवाल, जो कि बहुत आसान सवाल है ये भी। The study of teeth in human anatomy is known as. देखो एनाटॉमी के ही सवाल थे सारे के सारे अभी, तो ये भी एनाटॉमी से सवाल पूछा है। तो मैंने जैसे कि आपको बताया था कि एनाटॉमी या कोई भी सब्जेक्ट को या टॉपिक को आप पढ़ते हो तो उसकी हिस्ट्री से लेकर पढ़ो, है ना। मैंने बताया अभी हिस्ट्री बेसिक लेवल से पढ़ाई करो। हर चीज़ के स्टडी को क्या कहा जाता है वो तो एटलीस्ट आपको पता होना चाहिए। हड्डी की स्टडी, है ना, बोन की स्टडी, जॉइंट्स की स्टडी, हर एक चीज़, किडनी की स्टडी, हार्ट की स्टडी, तो हर एक चीज़ का स्टडी का कोई एक पर्टिकुलर नाम होता है, उस नाम को पता करना बहुत ज़रूरी है, वो पता होना ही चाहिए आपको। क्लियर है? अगर कोई साइंटिस्ट इन्वॉल्व है तो वो भी आपको पता होना चाहिए, सवाल पूछा जाएगा। तो यहाँ पर स्क्लेटोनोलॉजी है ना, स्क्लेटेनोलॉजी दिया हुआ है, स्केलेटल सिस्टम से है, लेकिन ये कोई टर्म नहीं है। स्केलेटल सिस्टम जब हम पढ़ते हैं या बोन की स्टडी को ऑस्टियोलॉजी बोलते हैं, आप सबको पता है, है ना। तो ये तो ऑप्शन में से हट ही जाएगा, स्केलेटल से सिस्टम से है, मतलब दांत से कोई लेना देना नहीं है इसका। तो अगर आप कॉमन सेंस भी लगाते तो ये ऑप्शन तो वैसे भी आपका हट गया। नेफ्रोलॉजी समझ में आता है, नेफ्रॉन जुड़ा हुआ है, क्या जुड़ा है इसमें? नेफ्रॉन है ना, नेफ्रॉन जुड़ा हुआ है। नेफ्रोलॉजी इसमें नेफ्रॉन जुड़ा है, मतलब ये किडनी से रिलेटेड है। इस तरीके से आप अंदाज़ा लगा सकते हो। उसके बाद ओडोंटोलॉजी दिया है, है ना, तो ओडोंटोलॉजी जो दिया हुआ है यहाँ पर, उसके बाद न्यूरोलॉजी दिया है। ओडोंटोलॉजी ये आपका करेक्ट ऑप्शन है, लेकिन यहाँ पर जब आप देखोगे न्यूरोलॉजी दिया है। न्यूरोलॉजी का मतलब क्या होता है? स्टडी ऑफ नर्वस सिस्टम, है ना, नर्वस सिस्टम आप पढ़ते हो, तो मिला जुला नाम है इसमें, आपको कोई दिक्कत वाली बात थी नहीं। पहला जो था स्केलेटल शब्द जुड़ा जरूर है, लेकिन इसका कोई लेना देना नहीं है। एनाटॉमी जो आप पढ़ते हो, बोन पढ़ते हो, ऑस्टियोलॉजी। उसके बाद नेफ्रोलॉजी नेफ्रॉन से रिलेटेड है, किडनी है। ओडोंटोलॉजी ये है आपके टीथ का स्टडी, है ना, तो टीथ की स्टडी को हम क्या बोलते हैं? ओडोंटोलॉजी, जो कि आपका करेक्ट ऑप्शन इसमें से होता। न्यूरोलॉजी आपको क्लियर है। तो इस तरीके से भाई सवाल हमारे थे, जो कि पांच सवाल हमने आज कवर किए हैं। समय लेकर के समझेंगे, पढ़ेंगे, सीखेंगे कि सवाल किस तरीके से पूछे जाते हैं। एट दी एंड आपको देखो एमसीक्यूज़ जो होते हैं, ओल्ड पेपर जो हमने आप लोगों को प्रोवाइड किए हैं, ऑल इंडिया के अंदर सप्लाई हो रहे हैं, उससे ये पता चलता है कि सवाल पूछे कैसे जाते हैं। ध्यान से समझना मेरी बात, है ना। कोई भी आंख बंद करके किसी भी एमसीक्यूज़ बुक से केवल पढ़ लेने से किसी का सिलेक्शन नहीं होगा। मैं फिर बोल रहा हूँ, ये एमसीक्यूज़ जो ओल्ड पेपर होते हैं उनसे आप ये अंदाज़ा लगा सकते हो कि सवाल कैसे बन रहे हैं। समझ आ रहा है? उससे प्रैक्टिस होगा आपका, आपकी तैयारी कैसे हो रही है उसका प्रैक्टिस होगा, अंदाज़ा होगा आपको सवाल कैसे बनते हैं, ये आप सीखेंगे। लेकिन एट दी एंड आप जो एग्ज़ाम में बैठेंगे वहाँ आपको नए सवाल ही मिलेंगे, न्यू एमसीक्यूज़ ही मिलेंगे। आप ये नहीं कह सकते कि भाई किसी एमसीक्यूज़ या पुराने सवाल तो रिपीट हो ही नहीं रहे हैं, पूछ ही नहीं रहे हैं। भैया ऐसा नहीं होता है, कंपटीशन बढ़ गया है, सवाल करोड़ों बन सकते हैं। एमसीक्यू से एक ऐसा चीज़ है, एक टॉपिक से करोड़ों सवाल पूछे जा सकते हैं, करोड़ों, घुमा फिरा करके ए बी सी डी कैसे ना कैसे करके करोड़ों सवाल। तो अंदाज़ा लगा लो, इतना कवर करना मुश्किल है। इसलिए बोला जाता है कि जो आपको सिलेबस मिला है डीप स्टडी करो, एक एक चीज़ को नोट्स बनाओ शॉर्ट में, है ना, उसको पढ़ो अच्छे से, समझो किस तरीके से सवाल बन सकता है, क्या क्या बन सकता है, सारी चीज़ सीखो तब जा कर के। अब इतना आसान नहीं है कंपटीशन एग्जाम निकालना और किसी सरकारी नौकरी को पाना, ठीक है। अब कंपटीशन बढ़ गया है, पढ़ने का स्तर आप बढ़ा दो, पढ़ो, हर जगह से पढ़ो, इंटरनेट से पढ़ो, सर्च करके पढ़ो, बुक से पढ़ो, जितना पढ़ सकते हो उतना पढ़ो, एक टॉपिक को अच्छे से पढ़ो, सब जगह से पढ़ो, डिटेल में इन्फॉर्मेशन रखो, शॉर्ट में उसका नोट्स बना करके लिखो ताकि रिवीजन में वो काम आए। हमारा काम है आपको गाइड करना, फॉलो करना ना करना वो आपका काम है। Thank you so much video देखने के लिए। सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ताकि नोटिफिकेशन नए video का आपको मिल सके। Thank you so much.